नेक्स्ट एक्सरसाइज 13.7, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ही मज़ेदार है। Class 9th NCERT math. कह रहा है कि जब तक अन्यथा ना कहा जाए पाई का वैल्यू आपको 22/7 लेना है। मतलब अगर पाई का मान कहीं क्वेश्चन में कुछ और रखने को कहा गया है तब तो ठीक है, अन्यथा आप 22/7 का यूज करेंगे। क्वेश्चन बहुत छोटा-छोटा है, आसान है। अब मैं इंग्लिश में पढ़ के सुना रहा हूँ, हिंदी में आपके सामने लिखा है। कह रहा है find the volume of the right circular cone with radius 3.5 centimetre and height 12 centimetre. क्या यही क्वेश्चन है पहला? हाँ, इसमें दो पार्ट है, जिसमें फर्स्ट पार्ट में ये दिया है, ठीक है, दो पार्ट दिया है बाबू इसमें। पहला पार्ट जो है आपका 6 सेंटीमीटर रेडियस है, हाइट 7 सेंटीमीटर है, ठीक है। सेकंड वाले में 3.5 रेडियस है एंड हाइट जो है 12 सेंटीमीटर है। तो कैसे करोगे, बहुत इजी है। लिखो गिवन, लिखिए फटाफट गिवन, जो गिवन है लिख लो। आ, देखो बाबू क्वेश्चन फर्स्ट का पहला पार्ट गिवन में आप लिखो रेडियस दिया है, कितना दिया रेडियस? 6 सेंटीमीटर ना। हाइट कितना दिया भैया? 7 सेंटीमीटर। आओ चलो क्या निकालना है, वॉल्यूम ऑफ कॉन लिखो, volume of cone equal one upon three pi R square H. सारे वॉल्यूम इसमें जो भी वैल्यू दिया पुट करिए फटाफट, सारे मान रख दीजिए, बस आसान है यार, बहुत आसान है, इजी है। देखिए वन अपान थ्री, ठीक है, इंटू पाई का मान ट्वेंटी टू अपान सेवन रखने को ही कहा गया है, आर का मान छः दिया है, स्क्वायर है तो दो बार रख देंगे, हाइट सेवन दिया है, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, थ्री से ये कैंसिल हो गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व, बारह आ गया ना, बारह भाई सिंपल में ये आपका बच रहा है ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर का फोर टू आया, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर टू ट्वेंटी सिक्स, यानी ये इतना आया। ये क्या आ रहा है, वॉल्यूम आ रहा है ना, तो वॉल्यूम हमेशा क्यूब में लिखा जाता है। हो गया आंसर। इसी तरह से इसका सेकंड पार्ट फट से कर लेंगे, चलिए जल्दी करिए। नेक्स्ट पार्ट, इसमें भी सारे मान रखिए फटाफट। सेकंड वाले में देखिए रेडियस अलग है और हाइट भी अलग है। वन अपान थ्री पाई का मान रख दीजिए twenty two upon seven, twenty two upon seven, radius का मान इसमें थ्री पॉइंट फाइव रखोगे इंटू थ्री पॉइंट फाइव।
हाइट इसमें दी गई है ट्वेल्व, सेवन से इसको काटोगे जीरो फाइव आएगा, इतना तुम्हें पता ही है, भाग दे के देख लेना, नहीं आता तो। हाँ देखो तीन से कट जाएगा ये, तीन चौक बारह, ऊपर बच रहा है twenty two, zero point five and ये थ्री पॉइंट फाइव एंड ये फोर बच रहा है। देखो इसमें सिस्टम से गुणा करोगे तो आसान हो जाएगा। जैसे ये बाईस ऐसे रहने दो, जीरो पॉइंट फाइव का गुणा चार में करो, करके देख लो चाचा, जीरो पॉइंट फाइव का गुणा जब तुम फोर में करोगे तो बीस आएगा, एक अंक पर दशमलव लगाओगे दो हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या मतलब, इन दोनों का गुणा करने के बाद सिर्फ दो आएगा बस, ये और ये थ्री पॉइंट फाइव। देखो कितना आसान बन रहा है ना, ये साढ़े तीन है, साढ़े तीन का दूना करोगे सात हो जाएगा, कितना हो जाएगा सात। तो इसको तुम बाईस गुणा सात कर सकते हो। देखो दशमलव का पूरा कहानी खत्म, सात दूना चौदह का चार, सात दूना चौदह एक पंद्रह, ये सेंटीमीटर क्यूब। कितना आसान था ना, सिर्फ तरीका सही लगाओगे कैलकुलेशन इजी हो जाता है। अगर तुम इसको इससे गुणा कर देते और इसको इससे कर देते तो ये उलझ जाता, दशमलव में हो जाता, आंसर इतना ही आता, लेकिन तुम्हें झेलना ज़्यादा पड़ता। तो अगर समझ में आया तो लाइक जरूर करो और अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। फटाफट लाइक करो बच्चा, देर ना करो, आपकी जिम्मेदारी है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक्सरसाइज 13.7 और 13.7 का सेकंड नंबर क्वेश्चन है बाबू। कह रहा है कि find the capacity in litres of conical vessel. देखो मैं इसका क्वेश्चन दिखा देता हूँ आपको हिंदी में, अभी आप थोड़ा नजरें गड़ा के रखो। सेकंड नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा है ना आपको। कह रहा है शंकु के आकार के उस बर्तन की लीटरों में धारिता ज्ञात कीजिए जिसकी हाइट 25 सेंटीमीटर है एंड रेडियस आपको क्या दिया है 7 सेंटीमीटर। यहाँ पर एक चीज ध्यान देना चाचा कि हाइट नहीं दिया, ऊंचाई नहीं दिया है, तिर्यक ऊंचाई दिया है, स्लैंट हाइट जिसे बोलते हैं। आ, शंकु के आकार के उस बर्तन की, मतलब जो बर्तन है मेरे भाई वो शंकु के आकार का है, मतलब वो बर्तन कुछ ऐसा है, समझना, कुछ ऐसा है जिसका कह रहा है कि ये चीज 25 दिया है, 25 ये मीटर सेंटीमीटर का दिया है और इसका रेडियस मतलब त्रिज्या ये दिया है, ये कितना दिया है 7 सेंटीमीटर। ठीक है, समझना क्या कह रहा है, कह रहा है कि शंकु के आकार के उस बर्तन की लीटरों में धारिता ज्ञात कीजिए। अब समझना इसका लीटर में धारिता कैसे करोगे।
समझना मगर प्यार से। देखो आपको अगर धारिता निकालनी है, शंकु का आयतन निकालना है, तो सबसे पहले आपको आ, क्या क्या पता होना चाहिए, पता है? एच भी पता होना चाहिए ना, हाइट। एच कैसे पता चलेगा? एच के लिए हम इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। देखो ये शंकु है तो इसकी हम पहले ये रियल ऊंचाई ज्ञात करेंगे। ये, ये मान लो ये एच है, समझना। अब हमें अगर ये दिया है, ये दिया है, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, हमें लंब नहीं पता तो हम लंब निकाल लेंगे पाइथागोरस प्रमेय से। ये तुम्हें पता है ना, पता है ना सबको? तो चलो यहाँ से हम इसको निकाल के रख देंगे। सबसे पहले यही निकालेंगे। तो एच इक्वल हो जाएगा आपका क्या, जानते हो, पाइथागोरस प्रमेय से अंडर रूट, इसको अगर यल बोलते हैं, बोलते नहीं यल होती है, या आर होता है, ठीक है। तो यल का स्क्वायर माइनस आर का स्क्वायर होता है। समझ में आया ना आपको? भाई सारा मान रख दो बाबू, क्वेश्चन हटा दो स्क्रीन से फटाफट। इसमें कोई डाउट है किसी को, कोई लफड़ा है तो बता दो, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी एक पैसे का। चलो आगे बढ़े। यल का मान ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर माइनस सेवन का स्क्वायर, ये स्क्वायर है ध्यान देना, ये छः सौ पच्चीस माइनस फोर्टी नाइन, सब्ट्रैक्ट करोगे पाँच सौ छिहत्तर आएगा, इक्वल ट्वेंटी फोर आएगा। कितना आया? चौबीस। तो हाइट कितना हो जाएगी आपकी? चौबीस ना। इसमें कोई डाउट किसी को? No doubt. अब देखो क्या करना है, हमें वॉल्यूम निकालना है, आयतन निकालना है ना, मेन वही था। लिख लीजिए। क्वेश्चन में क्या कह रहा था, शंकु के आकार के उस बर्तन की लीटरों में धारिता ज्ञात कीजिए ना। तो आप लिखोगे शंकु का आयतन बराबर या फिर शंकु की धारिता बराबर, वही बात हुई, ठीक है। या शंकु के, शंकुआकार बर्तन की धारिता बराबर, ऐसे लिखो हिंदी वाले, शंकुआकार बर्तन की धारिता बराबर, ठीक है। इंग्लिश वाले लिखोगे वॉल्यूम ऑफ कॉन, इसमें ज्यादा लफड़ा नहीं रहता इंग्लिश में, ओके। सारे मान पुट कर दीजिए। One upon three into pi का मान twenty two upon seven, radius का मान सेवन दिया था ऑलरेडी, हाइट का मान अभी अभी मैंने निकाला है ट्वेंटी फोर। अरे भाग गया रे बाबा, बहरे निकल गया ये तो रे दैया रे दैया, कैसे होगा ये तो उधर चला गया। आ, क्या करूं मैं अब, मैं कैमरा बैक करके दिखाऊंगा आपको, रुको जाना नहीं। आइए हल कर देते हैं, कोई बात नहीं है। मैंने इसको दिखा दिया पूरा जो हट रहा था, भाग रहा था। आओ चलो देखो, आ, अब देखो इसको तीन से काट देंगे, तीन अठे चौबीस, ये सात से सात कैंसिल हो जाएगा, equal twenty two into seven into eight. सबका गुणा कर लो आप, आंसर आपका आ जाएगा फटाफट, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। बारह सौ बत्तीस आएगा लगभग, गुणा करके देखो, आठ सते छप्पन, बारह सौ बत्तीस आएगा सेंटीमीटर क्यूब। कह रहा था लीटरों में धारिता ज्ञात कीजिए मेरे भाई। क्वेश्चन में देखो, find the capacity in litres of conical vessel with radius and जो भी डिटेल दिया था, ओके। तो लीटर में क्या करोगे, वॉल्यूम इन लीटर, आ, हिंदी वाले लिखेंगे, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे, शंकुआकार बर्तन की लीटर में धारिता बराबर, लीटर में धारिता बराबर, इसको 1232, इसको 1000 से भाग दे लोगे, इक्वल हो जाएगा 1.23 लीटर लगभग में, ठीक है, या 1.2 लीटर लिखोगे सीधा सीधा और साफ साफ रहेगा, 1.2 लीटर हो गया आंसर। फटाफट छाप लीजिए, फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो गया बेटा। इसमें आप एक काम और भी कर सकते थे आप, मैंने थोड़ा सा शॉर्ट ज़्यादा कर दिया। आप स्टार्टिंग में आर बराबर और एल बराबर लिख सकते थे, ठीक है, गिवन लिख के, मैंने नहीं लिखा। यहाँ पर आप आर इक्वल सेवन और एल इक्वल ट्वेंटी फाइव ये गिवन में लिख सकते थे शुरू में, चाहे तो ऊपर लिख लीजिए जैसे मैं सब में लिखता हूँ, ठीक है। सेकंड पार्ट दिखाओ इसका फट से, इसमें भी लगा दो फटाफट। क्या करना है, कह रहा है H equal twelve L equal thirteen ना, आ, इसमें भी ऐसे कुछ करना है, इसमें आर नहीं दिया है, आप पहले उसको बना लोगे क्या, फिगर को ऐसे बना लो, समझना यहाँ पर मेरे भाई, प्यार से समझना। ये शंकुआकार है तो हम इसे इसमें शंकु बनाएंगे, एक टोपी वाला ये, इसमें हमें ये आर नहीं दिया है, ये आर हमें फाइंड करना है। इसकी हाइट ये ट्वेल्व दिया है और ये थर्टीन दिया है। आप ये बताओ, अगर ये कि ये समकोण त्रिभुज बन रहा है, देखो यहाँ पे नब्बे बन रहा है बीच में, तो हमें नीचे का बेस निकालना है ना, तो बेस निकालने के लिए आप सबको पता है पाइथागोरस प्रमेय से शॉर्टकट सूत्र लगाओगे, ये आपका हो जाएगा एल का स्क्वायर माइनस एच का स्क्वायर। बोलो होगा कि नहीं? अगर हमें कर्ण निकालना होता तो प्लस होता है, ये सूत्र से आप निकाल लोगे। पाइथागोरस प्रमेय पढ़े हो बचपन में, तो बेटा ये तेरह का स्क्वायर माइनस ये बारह का स्क्वायर, आ रहा समझ में? ये हो जाएगा तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर माइनस बारह बारह में एक सौ चौवालीस, घटाओगे ट्वेंटी फाइव आएगा, पाँच, हाँ ट्वेंटी फाइव आएगा अंडर रूट में। कुल मिला करके अगर हम कहें तो आर बराबर कितना आएगा, पाँच आएगा। ये कह सकते हैं रेडियस कितना आया, पाँच। अब लिखोगे वॉल्यूम ऑफ विजल, या फिर हिंदी में लिख लो शंकुआकार बर्तन की धारिता बराबर, शंकुआकार बर्तन की धारिता बराबर volume of conical vessel, conical vessel तो मैं सी भी लिख दे रहा हूँ, ठीक है, शॉर्टकट में। One upon three pi R square H, ये वॉल्यूम का फार्मूला होता है। सिंपल है रे बाबा, रख दो ना।
वन अपान थ्री पाई, ये पाई का मान रखना है भैया, ए भैया ये रखना है भैया। आर का मान पाँच अभी अभी हमने बहुत मुश्किल से खोजा है, एच का मान थर्टीन दिया है। क्यों भाई? ए गड़बड़ होएगा, गड़बड़ होएगा, कहाँ गड़बड़ होएगा? एच का मान ये ट्वेल्व दिया था, थर्टीन नहीं दिया था। यही तो है ना, जागते रहो। अब देखो इसमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है। कैलकुलेशन मुझे कुछ गड़बड़ जा रहा है दिशा में, कुछ कटे वटेगा का? हाँ कटेगा, ये तीन से कट जाएगा, तीन चौक बारह। अब देखो ऊपर कुछ नहीं कटने वाला है, बाईस का गुणा पच्चीस में, पच्चीस का चार में, तो पच्चीस का चार में करोगे मेरे भाई, देखो पचम पच्चीस, पच्चीस का चार में सौ हो जाएगा, सौ का बाईस में गुणा करोगे ईमानदारी से बाईस सौ हो जाएगा, नीचे सात। ये आ, क्या करोगे इसको अब कुछ ना करो, ये आंसर हो गया। लेकिन लीटर में पूछा था, क्या करोगे, लीटर में पूछा था, ये हो गया सेंटीमीटर क्यूब आंसर। अब लिखो volume in litre, volume of conical vessel in litre, in litre, ठीक है। हिंदी वाले लिख लेंगे, शंकुआकार बर्तन की धारिता लीटर में, शंकुआकार बर्तन की धारिता लीटर में। देखो मेरे भैया, अगर कुछ भी सेंटीमीटर क्यूब में दिया है तो आपको पता है क्या करोगे, एक हज़ार से भाग देते हैं। BASIC_MATH आपको नहीं आती ना तो PVRstudy में ज्वाइन कर लो। एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब जो होता है वो एक लीटर के बराबर होता है। जिस तरह से एक लीटर में एक हज़ार एम एल होता है वैसे ये भी होता है, ठीक है। तो अब क्या करोगे इसे भाई साहब, इसे एक हज़ार से भाग करेंगे, बाईस सौ बटा सात, इसे क्या करेंगे, एक हज़ार से भाग करेंगे, ये तरीका है। इसके देखो ये बटे में था, ये नहीं था, इसके नीचे वन छुपा लेते हैं। अब बाहर का बाहर अंदर का अंदर गुणा करते हैं, ये तुम बचपन से ही जानते आए हो। तो बाईस सौ बटा सात गुणा एक हज़ार, दो जीरो से दो जीरो कट गया। अब क्या हुआ आपका, ये सात दहमा सत्तर और ये बाईस पहले से दिया है, इसको चेंज कर लो दशमलव में, बड़ा खतरनाक आंसर आ रहा है मुझे लग रहा है। नहीं काहे को ऐसा बोल रहे हो, देखो ना खतरनाक काहे को आ रहा है। दो से काट दो ग्यारह, दो से काट दो पाँच, ग्यारह बटा पैंतीस लीटर, बस हो गया आंसर, यही आंसर है। इस तरह के आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी कंप्लीट हुआ बेटा। कोई डाउट है तो बता दो। आप पढ़ रहे हैं कक्षा नौ की NCERT math exercise 13.7 question number second के सारे पार्ट कंप्लीट। जल्दी करें, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। और हाँ, बहुत से बच्चे जुड़े हैं जो काफ़ी हैरान हैं, मैं उनका नाम एक बार ले लेता हूँ।
नाम कुछ इस तरह है जो भी बच्चे जुड़े हैं, जैसे कि अंकित का कमेंट आ रहा है, रोहित कुमार प्रजापति का कमेंट आ रहा है, दीपक निषाद का कमेंट आ रहा है और बी एस यादव, ठीक है, पूनम कुमारी, अंजलि साहू, मोहित कुमार, सौरभ। देखो बेटा जो डेली जुड़ते हैं उनके नाम हम जरूर बोलते हैं, ठीक है, आप टेंशन मत लो, आपके नाम बोले जाएंगे। अभी मैं आपको नंबर दे दूंगा ऊपर स्क्रीन पर, आप लोग उस पर संपर्क करके क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, फिर हम आपका डेली नाम बोलेंगे। आगे बढ़े फिर, ठीक है। देखो बेटा पचास पचास रुपये सिर्फ रजिस्ट्रेशन का लग रहा है अभी, अगर आप करना चाहें तो नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करके कर सकते हैं, फिर हम आपको व्हाट्सएप पे सारी क्लास भेजेंगे। लेकिन अगर आप रजिस्ट्रेशन कराए रहोगे तभी, बाकी यूट्यूब पर ऐसे देखते रहो कुछ नहीं लगने वाला है। और अगर आपने क्लास को ज्वाइन किया तब तो अच्छी बात है, आपको पूरा क्लास मिला होगा सिस्टम से मज़ेदार, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर, क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, class ninth NCERT math exercise 13.7 question number third. Hindi में आप देखिए स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं इंग्लिश में पढ़ के सुना रहा हूँ, सुनिए। क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनिए। अ, कह रहा है कि the height of a cone is 15 centimetre, the height of a cone is 15 centimetre, if its volume is 1570 centimetre, find the radius of the base, find the radius of the base. कहने का इनका मतलब ये है कि the height of a cone, cone मतलब होता शंकु, इज 15 सेंटीमीटर, एक शंकु की ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, यदि इसका आयतन 1570 सेंटीमीटर है तो इसके आधार का जो त्रिज्या है, बेस है, सॉरी रेडियस है, उसे फाइंड करना है। आइए देखो बहुत सिंपल है, आप चाहो तो इसका फिगर भी इधर साइड में बना सकते हो, ना चाहो तो ना बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे बना लीजिए, ये क्या है, एक शंकु है, इसकी हाइट दिया गया है कुछ 15 सेंटीमीटर दिया गया है, इसका वॉल्यूम दिया है 1570 सेंटीमीटर क्यूब, ये रेडियस फाइंड करना है, ठीक है। देखो बहुत ही सिंपल है, क्या करोगे आप, सूत्र लगाओगे, कौन सा, वॉल्यूम ऑफ कॉन, इधर साइड में लगा लो, volume of cone, volume of cone, या फिर ऐसे लिख लो शंकु का आयतन बराबर 1/3 पाई आर स्क्वायर एच। तो 1/3 पाई का वैल्यू 22/7, रेडियस हमें पता नहीं है, हाइट 15 दिया है, 3 से काट दो 15। एक चीज़ और इधर साइड में ये 1570 दिया है, ये मत भूलना, ठीक है। चलिए सारे मान रखिए फटाफट, क्वेश्चन स्क्रीन से हटाइए, सारे मान पुट करिए। आइए देखो मेरे भाई, यहाँ पर अब आपको थोड़ा सा समझने लायक है, वो क्या है, आप 7 से अगर इनको काटना चाहो तो क्या ये कहीं कटेगा कुछ? नहीं। हम एक काम करेंगे, आर स्क्वायर उधर छोड़ देंगे, बाकी का चीज़ इधर ले आएंगे, तो ये 110 हो जाएगा। आप अगर देखो तो ना, 22 का गुणा होगा 5 में, पाँच दूना दस, पाँच दूना दस एक ग्यारह, वो तो अपनी जगह है। लेकिन एक चीज़ इसमें और ध्यान दो बेटा, इसमें पाई का वैल्यू कह रहा देने के लिए, मतलब जो कहा है वही रखेंगे भाई, कहा है बेईमानी ना करो। ये पाई का मान क्वेश्चन में देखो बोला है ये रखने के लिए, ये जरूरी है इसके लिए, तो पाई का मान हम यही रखेंगे फिर, ठीक है। तब तो इसमें कुछ लोचा हो जाएगा, वो क्या होगा जाने दीजिए। आइए अब इधर साइड में 3 तो नीचे से कैंसिल हो गया, ऊपर 5 और गुणे में ये बच रहा है और आर स्क्वायर बच रहा है। इधर से ये सब इधर आएंगे तो भाग में हो जाएंगे, तो 1570 three point one four into five equal R का स्क्वायर। अब देखो 5 से ये कटेगा क्या? हाँ कटेगा, 5 से काटो, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच चौक बीस, तीन सौ चौदह आएगा। ऊपर भी देखो लगभग वही आया है, सिर्फ डेसिमल में है। आप इसे थोड़ा सा एडजस्ट करो। एडजस्ट क्या करना है, बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, आपको पता चल गया होगा। देखो मेरे भाई, नीचे दो अंक पर दशमलव है, अगर यहाँ से दशमलव हटेगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, तो जीरो बढ़ जाएगा। तो नीचे का हम दशमलव हटा करके इसके बाद 314 के बाद डबल जीरो लगा सकते हैं। बोलो इसमें कोई डाउट नहीं ना? ये आर का स्क्वायर ऐसे हो जाएगा, ये आर का स्क्वायर है। अब ये काट दीजिए, 314 से 314 कट गया, आपका 100 आएगा कुल मिला के ऊपर। तो 100 इक्वल आर का स्क्वायर, आप कह सकते हो कि 10 बराबर आर, इतना आपको आता है। रेडियस आ गई आर सेंटीमीटर, ये हो गया आंसर फाइनल खत्म। आ, 10 सेंटीमीटर, इधर साइड सेंटीमीटर नहीं लगाओगे, यहाँ लगा सकते। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। एक्सरसाइज 13.7 क्वेश्चन नंबर 3। कोई डाउट है तो बता दो, आगे बढ़ें। इसी क्वेश्चन के साथ इसे हम ख़त्म करेंगे। आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्लास कैसे लगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप उसे हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। पंकज कुमार आपका कमेंट आ रहा है, रविशंकर का कमेंट आ रहा है, श्रद्धा सिंह कमेंट आ रहा है, अनूप कुमार कमेंट आ रहा है, रोहित शुक्ला, रंजना तिवारी, सबका कमेंट आ रहा है बेटा, ठीक है। परेशान ना रहो, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो। Thank you.